मैं शिवाम मिश्र, CGS कोचिंग के डारेक्टर के रूप में आप मुझे जानते हैं, प्लस अभी बच्चों के साथ मेरा संबंध जो था, वो साइकॉलजी के विशे में भी था, साइकॉलजी का पार्ट है, वो पढ़ाते हुए था, यह जो वीडियो है, वो उसका रेफरेंस में आपको बता दो पहले, यह वीडियो है, कल जो DSSB के द्वारा, MCD के अंदर प्रैमरी टीचर की रिक्रूट्मेंट के लिए एक्जाम कंड़क्ट होना है, उसी रेफरेंस में यह वीडियो है, और पिछले महीने जब 28 सितंबर को MCD के इस PRT एक्जाम की डेट, DSSB की तरफ से अपडेट की गई वे उन सारे विद्यारतियों के मन में एक शंका और एक तरीके से अब कहें, एक भय का बातावरन तयार होगे, कि भी कैसे त्यारी होगी एक मेने के अंदर, और वो परिशान से हो गया, और वही परिशानी कहीं कहीं, हमारी पूरी टीम को भी थी, हम भी उसी हिसाफ से परिशान सब ने पूरा सपोर्ट किया बच्चों के तैयरी के लिए दूसरी तरफ अगर हम ठीचर की बात करें तो सभी फैकल्टीज में एक्जाम में लगे वह थे उन बच्चों की त्यारी के लिए लगे हुए थे जाये वो गौरो सर हो अभय सर हो अंकुर सर हो विजय सर हो चैबो संजीव सर हो जनमेज सर हो डिपिका मेह हो यह सब लोगों ने अपना दाइमा सर है अगर किसी का नाम चूट रहा असुत सर है किसी का नाम चूट भी रहा है तो वो प्लीज इस इसको इंक्लूड करके चले अपने आपको पुरी सीजेस्टीन के अंदर पुरे फेकल्टीज के अंदर और इन सभी लोगों ने मेहनत करी हर तरीके से पुरा समय दिया जो आदमी दस आट गंटे पढ़ा सकता तो उसने बा अब इसलिए नहीं करा सकते थे हम कुछ भी कर लेते क्योंकि यह सारा प्रयाज सारा प्रक्रम आप ही के लिए था तो आप बच्चों ने भी काफी डिकेशन दिखाया काफी को आपरेट किया पुरे टीम को हमारे और बहुत बहतर इन तरीके से आपने पढ़ाई की और उस मैं मानता हूं कि कल के परिच्छा में अच्छे परिणाम का द्योतक है अच्छे परिणाम देने वाला संकेत है क्योंकि पूरी तयारी चाहे में एक महीन में कर रहा हूं चाहे च्छे महीन में तयारी कर रहा हूं अगर कल जो दो गंटे का एक्जाम है उस दो गंटे को हमने मेंटेन रख लिया, कूल रह गया, काम रह गया, धैरे बनाये रखा, घबराये नहीं, डरे नहीं, एक्जाम से, तो निश्चित रूप से हम अपना जो भी पढ़ाई है अभी तक की हमारी आपकी, जो भी आपने पढ़ा हुआ है अभी तक, बीएड में, उसके पहले आपने अपने अपने सीटेट पास किया हुए, उसमें, फिर आपने जो डीएसेसबी और के एक्जाम दिये हुए, जो अभी तयारी आपने की है, रिसेंटली डीएसेसबी के लिए, इस पर इच्छक लिए, वो सब कहीं ने कहीं मिलके, आपको प्रसनों को हल करने में मदद करेगी तो एक अच्छी स्ट्रेटजी से, अच्छी सोच के साथ, एक अच्छे सिख्षक बनने के सपने को साकार करने के लिए, अपने माबब का असिरवाद लीजिए, अपने सभी बड़े बुज़ुगों को याद कीजिए, उनका असिरवाद लीजिए, और पॉजिटिव एटि तो यह सारी चीजें अगर बाई चान्स हो ना हो तो सबसे बड़ी है अगर हो तो आपके बस रेमेडिय उसके उबलब दर है पेपर में उसका कोई विग्णन ना आने पाए यह ध्यान रखें साथे साथ डिया से सब्सक्राइब करें और उसको अच्छे से फालो करें उसको फ रिलनी जरूरी है तो इनी सारी बातों के साथ मैं सारे ही बच्चों को बसकर कि प्रफिट्र में किसे बितरीके से सोसल मेडिया पर олжाऊचैश्टो पर या यूटूब पर उन सभी बच्चों को उससारी बच्चों को जो भी कल यह को परिछा देनो deviation रहें प्याटी का आप सब जाके अपना बैतरीन परफॉर्मेंस दीजिए, अपने आप पर यकीन करते हुए, चीजों को अपलाई करिए, जो भी आपने पढ़ाया है, एक अच्छी स्ट्रेटजी बनाईए, और ध्यान रखें कि पेपर देते समय कोई भी ब्लंडर न हो आपसे, चाहे वो OMRC के होंगे, लाबदायक होंगे, आप सभी कहीं कहीं चैनित होंगे, इन्ही सुविक्षाओं और इन्ही कामनाओं के साथ, मैं आपको फिर से एक बड़ी बेस्ट आप लग कहता हूँ, आप सब लोग जो है कल पेपर दें, पेपर देने के बाद जो भी आपको रहते हैं, उसको जो थोड़ी विस्वसनी हो और ठीक हो, जिसे आप अपना आकलन ठीक चरिके से कर सकें, तो कल आप पेपर दीजिए, उसके बाद जो भी बात होती हम करेंगे, अपने अपने चैनल की माद्जन से, तैंक यू सो मच, एन्वेस्ट आप लग को आपको आपके एक्जाम के लि अपने बेस्ट आप लग तेंक यू सबी प्याटी के सभी बच्चों को मेरे तरब से और बेस्ट कलते एक्जाम के लिए दिमाग ठंदा रखिएगा, आराम से पिपर कीजिएगा, और मुझे फूरा उमीद और विश्वास है कि पिपर कल बहुत अच्छा आप लोग का आप सभी को बेस्ट आपके एक्जाम के लिए खुब मैनस से एक्जाम देजिए, बेस्ट आप लग, धन्यवाद अच्छे से एक्जाम दो, अच्छे माँ ले किया हो, अगें, अल्दे बेस्ट, थैंक यू अच्छा में, अच्छे से एक्जाम दो, अच्छे से एक्जाम दो, अच्छे माँ बेस्ट आपके लिएग्जात गल्षे टेम टेस्ट आण एवेहा लुग। वी लिए एटिए उन्हों जद्टेग्यों आवें उन्हों पेट निए लेक्सट।